नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। मैं विकास कुमार। दोस्तों आज हम एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जो कि स्पेशल बिगनर्स के लिए है, जिन्होंने स्केचअप कभी आज तक यूज़ नहीं किया, जो फर्स्ट टाइम स्केचअप को यूज़ करेंगे। ओके गाइस, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये स्केचअप क्लास, ये जो कि पहला क्लास है। और गाइस यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की एजुकेशनल वीडियोज़ को देखने के लिए। ओके गाइस, लेट्स कंटिन्यू। तो गाइस सबसे पहले जब हम स्केचअप को ओपन करते हैं फर्स्ट टाइम, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको डिस्प्ले देखने को इस तरह की डिस्प्ले देखने को मिलेगी, वेलकम टू स्केचअप। यहाँ पे सबसे ऊपर फाइल्स, ठीक है, फाइल्स है, लेकिन एक्चुअल में ये जो नीचे दिए गए हैं फाइल्स नहीं है, ये टेम्पलेट्स हैं। ओके, तो यहाँ पे आप ये देखिए मोर टेम्पलेट्स का यहाँ पे ऑप्शन है, इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे जो है टेम्पलेट्स देखने को मिलेंगे। लेकिन जो फर्स्ट टाइम यूजर है उनको ज़्यादा कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, तो उनके लिए मैं दो टेम्पलेट्स ही बताऊंगा। यहाँ पे एक तो सबसे ऊपर है सिंपल, ठीक है, इसके नीचे आपको यहाँ मिलेगा इंचेज। तो इसके अंदर जब हम इस टेम्पलेट को यूज करेंगे तो हमारा वर्क जो है इंचेज के अंदर होगा। अगला जो है सेम ही है, लेकिन इसके अंदर जो हमारा वर्क होगा मीटर्स के अंदर होगा। ओके गाइस, तो एक तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, और दूसरा आप यदि आपको प्लेन वाइट बैकग्राउंड चाहिए तो यहाँ भी यदि प्लेन व्यू, इंचेज और मिलीमीटर और मीटर, ठीक है, तो आप जिस भी यूनिट के अंदर वर्क करना चाहते हैं तो वो यहाँ से आप अपना टेम्पलेट यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। ओके गाइस, तो ये तो कुछ बेसिक जानकारी थी जो कि आपको स्केचअप स्टार्ट करने से पहले होनी चाहिए। अब सबसे पहले जो बिगनर्स जो पहली बार जो ओपन करता है स्केचअप को और उसको स्केचअप के बारे में कुछ भी नहीं पता होता, तो वो काम कहाँ से स्टार्ट करेगा, ठीक है, यानी कि डिज़ाइन करना कहाँ से स्टार्ट करेगा। तो सबसे बेसिक जो चीज़ है इसके अंदर, सबसे पहले उसको नॉलेज होनी चाहिए टूल्स के बारे में कि कौन सा टूल्स जो है क्या काम करता है, ठीक है। आपको यहाँ पे जो राइट साइड में जो है मेन ड्राइंग टूल्स देखने को मिल जाएंगे, सभी के सभी ड्राइंग टूल, ठीक है। तो मैं एक एक करके सबके बारे में आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे ऊपर जो है सेलेक्ट टूल है, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करने के लिए हम इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। मान लीजिए मेरे पास एक ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, यदि मेरे को इसका सेलेक्ट करना है तो सेलेक्ट टूल का जो हमारा यूज़ है यही है, इससे मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ या कंप्लीट को भी इस तरह से सेलेक्ट कर सकता हूँ। नेक्स्ट जो हमारा टूल है paint bucket tool. Paint bucket tool name से भी आपको पता चल गया है कि इससे हम जो है कलर दे सकते हैं हमारे किसी भी ऑब्जेक्ट को। मान लीजिए ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, पेंट बुकेट टूल पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको सभी जो है आपके टेक्सचर, कलर्स, ठीक है, जो भी आइटम आप अपने थ्री डी मॉडल्स के अंदर यूज़ करेंगे वो सभी यहाँ पे मिल जाएंगे। तो यदि मैं बेसिक, बिल्कुल बेसिक बात करूँ तो यहाँ पे कलर्स हैं, ठीक है, तो आप अपने ऑब्जेक्ट को यहाँ पे कलर्स दे सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है गाइस। तो ये है नेक्स्ट जो हमारा टूल्स का वर्क है, आपको पता चल गया होगा ये पेंट बुकेट टूल है। इससे नेक्स्ट जो हमारा है इरेजर है। इरेजर जैसा आपने एम एस पेंट यूज़ किया ही होगा, इरेजर का काम क्या होता है, इरेज करना, ठीक है। जैसे कोई भी मान लीजिए मुझे एक लाइन इरेज करनी है तो मैं यहाँ से ये देखिए इस तरह से मैं इरेज कर सकता हूँ, ठीक है।
तो इरेजर टूल का वर्क भी आपको पता चल गया, ठीक है। उसके बाद आते हैं हमारे ड्राइंग टूल के लिए। आगे का जो हमारा ऑप्शन है, देखिए देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, आपको बीच में एक लाइन दिख रही होगी ऊपर और नीचे, इसके बीच के जितने भी टूल्स हैं वो सभी ड्राइंग टूल्स हैं। इसको हम बोलते हैं ड्राइंग टूल्स क्योंकि इन्हीं की हेल्प से कोई भी ड्राइंग हम डिजाइन कर सकते हैं या बना सकते हैं थ्री डी मॉडल्स, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आ जाता है लाइन टूल, ठीक है। इसको आप डायरेक्ट यहाँ से क्लिक करके भी एक्टिवेट कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। ये सिंपल लाइन जो है ड्रा करने के लिए है। इससे जो नेक्स्ट है फ्रेश हेड, यानी कि ये पोलोगोनी लाइन ड्रा करने के लिए, यानी कि हमें कुछ इस तरह की लाइन ड्रा करनी है, ठीक है। आप किसी भी यहाँ की टेढ़ी मेढ़ी किसी भी टाइप की लाइन ड्रा करेंगे तो ये आप इससे कर सकते हैं, यानी पोलोगोनी लाइन इसको आप बोल सकते हैं। कंट्रोल जी से उंडू, ओके। इससे नेक्स्ट जो हमारा टूल बार है वो है रेक्टेंगल। रेक्टेंगल के नाम से आपको पता चलता है कि हम इससे जो है रेक्टेंगल जो है ड्रा कर सकते हैं। ओके गाइस, इससे जो नेक्स्ट हमारा टूल है रोटेट रेक्टेंगल टूल का इस्तेमाल बताऊँ आपको। ये देखिए यहाँ पे आप जितने साइज का रेक्टेंगल बनाना चाहें, ये देखिए आप जिस भी दिशा में बनाना चाहेंगे, रोटेट करना चाहेंगे, चारों ओर जो है रोटेट होगा। ये देखिए आप देख सकते हैं, यानी कि जिस भी डिग्री के एंगल में आप कोई भी रेक्टेंगल ड्रा करना चाहें तो वो आप जो है हमारे जो है रोटेट रेक्टेंगल टूल की हेल्प से इसको एक्टिवेट करके ड्रा कर सकते हैं। ये देखिए, ओके गाइस। इससे नेक्स्ट जो हमारा ऑप्शन है सर्कल टूल है, ठीक है। ये सिंपली सर्कल ड्रा करने के लिए है, ठीक है। इससे नेक्स्ट जो अपना ऑप्शन है वो पोलोगोनी है, यानी कि ये तो हमारा राउंड सर्कल है बिल्कुल। ये देखिए ये कुछ इस तरह का आप जो है इसके साथ आकृति डिजाइन कर सकते हैं। तो ये कहने का मतलब है कि ये सभी जो हमारे ड्राइंग टूल्स हैं। इससे अगला जो हमारा टूल है आर्क टूल है, ठीक है। आर्क का मतलब भी आप समझ गए होंगे, यानी कि आर्क लाइन आप इसके साथ ड्रा कर सकते हैं, यानी कि कर्व्ड लाइन, ठीक है। तो ये सभी टूल्स हैं जो हमारा ड्राइंग के अंदर इसका यूज होने वाला है। इससे जो मेन टूल्स आगे आ जाते हैं, यहाँ पे मूव टूल आ जाता है जो मेन टूल है, ठीक है। मूव टूल है जो, इसकी हेल्प से हम किसी भी चीज़ को मूव कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल ड्रा किया है, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से यदि मैं मूव टूल का इस्तेमाल करता हूँ तो मैं इसको मूवमेंट दे सकता हूँ कहीं पे भी, ठीक है, मूव कर सकता हूँ। ओके गाइस, इससे नेक्स्ट जो है tool push and pull tool है, जिसकी हेल्प से आप जो है इस पर क्लिक करेंगे, इसको एक्टिवेट करेंगे यहाँ से। उसके बाद कोई भी जो है आपके पास ड्रा आपने जो डिज़ाइन किए है उसको आप है ऊपर की तरफ पुल कर सकते हैं और ऐसे ही पुश करना चाहें उसको तो अंदर की तरफ पुश भी कर सकते हैं। तो इस टूल का मेन वर्क यही है। तो आपको पुश एंड पुल टूल का जो है काम भी पता चल गया होगा कि क्या काम है पुश एंड पुल टूल का। कोई भी किसी भी प्रकार की आकृति आप यहाँ पे ड्रा करेंगे, ठीक है, तो इस टूल का काम यही है, आप उसको उसके बाद सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद आप उसको पुश कर सकते हैं, ठीक है। या किसी भी तरह की आकृति हो, जैसे ये आकृति है एक, इसको सेलेक्ट करेंगे और इस तरह से। तो पुश एंड पुल टूल का वर्क भी आपको पता चल गया है। आज की हमारी पहली क्लास है स्केचअप की, इसमें हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं। तो आज की पहली क्लास में आपको पता होना चाहिए किस टूल का क्या वर्क है। आज की पहली क्लास में हम सिर्फ इतना ही सीखेंगे गाइज, ओके। तो इससे नेक्स्ट जो हमारा ऑप्शन है रोटेट, तो इसके भी नाम से ही पता चल रहा है ये घुमाने के काम आएगा। मान लीजिए कोई भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ यहाँ से इस तरह से, और यहाँ पे मैं रोटेट टूल को एक्टिवेट करूँगा तो आप इसकी हेल्प से ये देखिए रोटेट कर सकते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट को। नेक्स्ट जो हमारा टूल है स्केल, यानी कि स्केल का मतलब क्या होता है, इसके साइज को कम या ज़्यादा करना। जैसे ही हम इसको सेलेक्ट करेंगे ट्रिपल क्लिक से सेलेक्ट हो जाएगा कंप्लीट मॉडल, और यहाँ पे आप सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ये देखिए ग्रीन पॉइंट्स देखने को मिलेंगे कंप्लीट मॉडल पे। ये देखिए ग्रीन पॉइंट्स, तो किसी भी पॉइंट्स को जो है आप पकड़ के यहाँ से इसका साइज जो है कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए यदि आप सेंटर से करना चाहें तो इस तरह से, यानी कि जिस भी तरफ से कम या ज़्यादा करना चाहें यह साइज जो कम ज़्यादा कर सकते हैं, ओके। तो स्केल टूल का इस्तेमाल भी आपको पता चल गया होगा। इससे नेक्स्ट जो हमारे टूल्स हैं ये है जो हमारे डायमेंशन टूल्स बोल सकते हैं इसको। सबसे पहले टेप मेजर है। टेप मेजर के नाम से भी आपको पता चलता है हम टेप मेजर का यूज़ क्या करते हैं, मापने के लिए यूज़ करते हैं किसी भी चीज़ को रियल लाइफ में। तो यहाँ पे भी टेप मेजर टूल का यही इस्तेमाल है। तो यहाँ पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको जो है एक्टिवेट कर लेंगे और आप यहाँ से अपने मॉडल का जो है साइज़ यहाँ पे किसी भी तरह से चेक कर सकते हैं, जैसे कि आप डिस्प्ले देख पा रहे हैं। इस तरह से आप जो है टेप मेजर टूल का इस्तेमाल करके अपने जो है ऑब्जेक्ट का एग्जैक्ट साइज़ पता कर सकते हैं। और टेप मेजर टूल का एक काम और होता है, ठीक है। मान लीजिए आपको कोई गाइडलाइन लगानी है, वो भी आप इसकी हेल्प से लगा सकते हैं। मान लीजिए हमारा ये ऑब्जेक्ट है, इसकी यहाँ पे मुझे सिक्स इंच या ट्वेल्व इंच की हाइट पे एक लाइन ड्रॉ करनी है, तो मैं यदि यहाँ पे ट्वेल्व टाइप करूँगा और एंटर प्रेस करूँगा तो यहाँ पे टेप मेजर टूल एक जो है गाइडलाइन हमें दे देगा और जिसकी हेल्प से हम यहाँ पे जो है लाइन ड्रा कर पाएंगे एग्जैक्टली जो है ट्वेल्व इंच की हाइट पे। ये देखिए एग्जैक्टली ये जो है वन फीट की हाइट पे गाइडलाइन। तो यानी कि टेप मेजर के दो वर्क हैं, ये चीज़ को मापता है, इससे हम जो साइज पता कर सकते हैं। दूसरा ये है इसकी हेल्प से हम गाइडलाइन लगा सकते हैं। ये दो वर्क है टेप मेजर टूल है गाइस, ठीक है। इसे नेक्स्ट जो हमारा टूल है डायमेंशन टूल है। डायमेंशन टूल का वर्क भी आपको नाम से ही पता चल जाता है कि हम इससे जो है डायमेंशन दे सकते हैं किसी चीज़ को। मान लीजिए हमारे पास एक ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और हमें इसकी डायमेंशन देनी है। मैं दो ऑब्जेक्ट को यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। तो डायमेंशन टूल का यूज़ क्या है, हम मान लीजिए डायमेंशन देनी है, मान लीजिए इस हिस्से की हमें डायमेंशन पता करनी है या हमें यहाँ पे मार्क करनी है डायमेंशन, तो इस पर क्लिक करेंगे स्टार्टिंग पॉइंट पे, उसके बाद एंड पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप यहाँ पे डायमेंशन दे सकते हैं, ठीक है, ओके। इससे नेक्स्ट जो हमारा ऑप्शन है थ्री डी टेक्स्ट का है। यहाँ इसकी हेल्प से हम कोई भी टेक्स्ट जो है इसके अंदर एंटर करेंगे, ठीक है, तो हम वहाँ पे प्लेस कर सकते हैं कहीं पे भी, ठीक है।
इस तरह से। ओके, इससे नेक्स्ट जो हमारा है ये है जो हमारे थ्री डी टूल हैं, यानी कि थ्री डी मॉडल्स को रोटेट करने के लिए, ठीक है, या उसको जो है कंट्रोल करने के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहला टूल है, यहाँ पे ऑर्बिट टूल है, ठीक है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप इसकी हेल्प से जो है अपने मॉडल को रोटेट कर सकते हैं किसी भी एंगल में। ओके, इसे नेक्स्ट जो ऑप्शन है जो हाथ का निशान है यहाँ पे, इसकी हेल्प से आप अपने मॉडल को इस तरह से ड्रैग कर सकते हैं ऊपर नीचे लेफ्ट राइट, लेकिन आपके मॉडल का एंगल चेंज नहीं होगा, वो आप जो है ऑर्बिट टूल से ही कर पाएँ। जैसे मैंने इस एंगल पे सेट कर दिया और यहाँ पे जो हाथ का टूल है पेन टूल, इसकी हेल्प से जो है आप इसको ऊपर नीचे ड्रैग करके इसकी लोकेशन चेंज कर सकते हैं। ओके, इससे नेक्स्ट जो हमारा ऑप्शन है जूम का है, किसी भी जगह से हम यदि जूम करना चाहें, ये देखिए अपने ऑब्जेक्ट को जूम करने के लिए है, माउस की लेफ्ट क्लिक प्रेस करके रखेंगे आप, ठीक है, और माउस को आगे पीछे करेंगे तो जूम इन और आउट इस तरह से हो जाएगा। और ये काम हम अपने जो है माउस व्हील से भी कर सकते हैं। ओके गाइज, और अगला जो ऑप्शन है जूम सेलेक्टेड विंडो, यानी कि जितनी विंडो को हम सेलेक्ट करेंगे उतना ही जूम होगा। इसको क्लिक करके मान लीजिए मुझे इतना ही हिस्सा यहाँ पे जूम करना है तो इतना हिस्सा ही यहाँ पे जूम होगा। ओके ओके गाइज, तो ये था आज का हमारा एक बेसिक क्लास, पहला क्लास जिसमें हमने स्केचअप की पहली क्लास के अंदर, ये बिल्कुल बिगिनर्स के लिए था, जो पहली बार स्केचअप को ओपन करेंगे और जिनको स्केचअप के बारे में ए बी सी कुछ भी नहीं पता, तो ये उनके बारे में है, उनके लिए ये क्लास था।
बता पाऊँगा। मान लीजिए मैं।
तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को यदि पहली बार कोई इस ट्यूटोरियल पे आया हो तो आशा करता हूँ कि उसकी काफ़ी हेल्प हुई होगी इस ट्यूटोरियल वीडियो को देख के। और यदि उसकी हेल्प हुई है तो मैं उससे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। और आशा करता हूँ कि आप मेरी मेहनत को एक लाइक भी ज़रूर देंगे। ओके गाइज, तो नेक्स्ट हमारी क्लास में मैं आपको इन सभी टूल्स के शॉर्टकट्स की बताऊंगा ताकि आप अपना जो वर्क फ्लो है फास्ट कर सको, यानी कि अपना काम है जो जल्दी कर सको। जैसे मैं अभी कर रहा था, जैसे मैं बार बार किसी टूल पे जाके उसको एक्टिवेट नहीं करता, मैं डायरेक्ट कीबोर्ड से ही उसको एक्टिवेट कर लेता हूँ। जैसा आप देख रहे हैं अभी ऑर्बिट टूल है, यदि मेरे को लाइन टूल चाहिए तो मैं डायरेक्ट कीबोर्ड से ही लाइन टूल ले सकता हूँ, ठीक है। पुश एंड पुल टूल भी जो है मैं डायरेक्ट जो है कीबोर्ड से ही शॉर्टकट की से ले सकता हूँ। हमारी नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट क्लास में जो है मैं आपको जो है शॉर्टकट, सभी शॉर्टकट कीज़ के बारे में टूल्स के बता दूंगा और उनका यूज़ करना। ओके गाइज, और बाकी जो हमारे ऊपर के ऑप्शंस हैं फाइल, एडिट, व्यू, इनका क्या यूज़ है, इनके बारे में मैं नेक्स्ट क्लास में आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। लेकिन आप अपनी कमेंट में राय ज़रूर दीजिए कि बिगिनर्स के लिए मैं अगला क्लास का ये ट्यूटोरियल वीडियो बनाऊं या ना बनाऊं, आप अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें। ओके गाइज, ये था आज का हमारा छोटा सा एक पहला क्लास, स्केचअप क्लास कह सकते हैं इसको, ये बिल्कुल बिगिनर्स के लिए था। आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताएं। नेक्स्ट क्लास में आप लोगों से फिर मुलाकात होगी दोस्तों, तब तक के लिए टाटा बाय बाय दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।